नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल में। तो यहाँ पर आज हम दोस्तों पढ़ेंगे यहाँ पर मध्य प्रदेश साइंस के कुछ क्वेश्चनों पर हम यहाँ पर नज़र डालेंगे। चैनल पर आए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। तो यहाँ पर आपके सामने पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसका ध्वनि के वेग पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। तो दोस्तों यहाँ पर जो आपका सही आंसर है वह है दाब। यहाँ पर जो है ध्वनि के वेग पर दाब का जो है प्रभाव नहीं पड़ता है। दूसरा जो क्वेश्चन है आपके सामने, अधिकेंद्र का संबंध किससे है? अधिकेंद्र का संबंध आपका भूकंप से है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, बोलोमीटर का प्रयोग किसे मापने के लिए किया जाता है? तो दोस्तों बोलोमीटर का जो उपयोग है आपका विद्युत चुंबकीय विकिरण को मापने के लिए किया जाता है। एक्सरे की खोज किसने की थी? तो दोस्तों आपको पता होगा एक्सरे की खोज जो की थी रोएंटजन ने की थी। रेडियो तरंगों के संचरण के लिए प्रयुक्त वायुमंडल का स्तर क्या है? तो यहाँ पर रेडियो तरंगों के संचरण के लिए जो आपका आयन मंडल है यह आपका सही आंसर है। निम्नलिखित किस माध्यम में ध्वनि अपेक्षाकृत तेज चलती है? तो आपकी लोहे की जो छड़ है उसमें ध्वनि जो है अपेक्षाकृत तेज चलती है। एक्स किरणों या एक्स किरणें किसको पार नहीं करती हैं? तो अस्थि जो है, ये जो एक्सरे जब आप कराते हैं हड्डी का, तो जो ये किरणें हैं ये अस्थि को जो है पार नहीं करती हैं। अगला जो क्वेश्चन है, कणों की व्यवस्था अत्यधिक क्रमिक होती है, किस पे होती है? ठोस पदार्थों में। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा उदाहरण रासायनिक परिवर्तन को नहीं दर्शाता है? तो यहाँ पर जो है आपका पानी से बर्फ बनना, यह रासायनिक परिवर्तन को नहीं दर्शाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस तकनीक से समुद्र के पानी से नमक प्राप्त होता है? तो वाष्पीकरण से जो है आपका समुद्र से, समुद्र के पानी से नमक आपको प्राप्त होता है। अगला जो क्वेश्चन है, वायुमंडल में कौन सी गैस पराबैंगनी किरणों का अवशोषण कर लेती हैं? तो आपकी जो ये गैस है ओजोन, यहाँ पर सही आंसर रहने वाला है। निम्नलिखित में से अश्रु गैस का घटक कौन सा है, यानी कि आंसू गैस का घटक कौन सा है? तो वह है आपका क्लोरोपिक्रिन, ये आपका जो है सही आंसर है। अगला जो क्वेश्चन है आपका, आप यहाँ पर देख सकते हैं, अच्छा क्वेश्चन है, आईएमपी क्वेश्चन है, आप इस पे स्टार भी लगा लीजिएगा। निम्नलिखित में से जड़ का उदाहरण नहीं है। पहला आपका गाजर, मूली, आलू, चुकंदर। तो दोस्तों जड़ का जो उदाहरण है वह सही आंसर है आपका आलू।
अगला जो क्वेश्चन है दोस्तों, वायुमंडल में 78% नाइट्रोजन और 21% ऑक्सीजन उपलब्ध है। तो आप जल्दी से इसका आंसर बताएं, आयतन में, भार में, घनत्व में या फिर सभी, यानी कि ये तीनों हैं इनमें। तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूं कि जो आपका वायुमंडल में 78 नाइट्रोजन और 21 ऑक्सीजन उपलब्ध है वो है आपका आयतन में। अगला जो क्वेश्चन है, कहाँ काम करने वाले व्यक्तियों को ब्लैक लंग रोग हो जाता है? तो यह है आपका कोयला खान में जो है, जो कोयले खान में जो व्यक्ति काम करते हैं उन पे ये रोग हो जाता है। इसको आप याद रखिएगा, आईएमपी क्वेश्चन है। अगला जो क्वेश्चन है दोस्तों, टमाटर का पौधा है साख का, झाड़ी का, पेड़ का या कोई नहीं? तो दोस्तों टमाटर आपको पता है ऊपर ही लगे रहते हैं, तो ये जो आपका सही आंसर है साख के साथ चला जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपका, तरल पदार्थ में प्रसार का एक उदाहरण है पानी में स्याही का फैलना। आपका ये जो आंसर सही है, पानी में स्याही का फैलना। एक क्वेश्चन और है दोस्तों जो अच्छा है, आप देख सकते हैं, मानव का सबसे व्यस्त अंग कौन सा होता है? व्यस्त अंग होता है आपका हृदय। अगला जो क्वेश्चन है दोस्तों आप देख सकते हैं, विकृत गंधिता से क्या प्रदर्शित होता है? ऑक्सीकरण के कारण तेल और वसा का खराब होना, वायुमंडलीय ऑक्सीकरण से भोजन का खराब होना, नाइट्रोजन का उपयोग कर तैलीय भोजन का परीक्षण यानी कि तेल का, रसायनों का उपयोग कर फलों और सब्जियों का परीक्षण। तो दोस्तों विकृत गंधिता से जो प्रदर्शित होता है वह है आपका ऑक्सीजन के कारण तेल और वसा का खराब होना। अगला जो क्वेश्चन है दोस्तों, कपड़ों को सुखाने के लिए फैलाकर तार पर क्यों टांगा जाता है? ये तो दोस्तों सभी करते हैं, हर एक व्यक्ति करता है ये। कपड़ों को सुखाने के लिए तार पर फैलाकर क्यों डाला जाता है? पानी के वाष्पीकरण की दर को घटाने के लिए, उन्हें सही आकार देने के लिए और इस्त्री करना आसान होता है, पानी के वाष्पीकरण की दर को बढ़ाने के लिए, कपड़ों का रंग बरकरार रखने के लिए। तो दोस्तों जल्दी कमेंट करके बताइए। तो दोस्तों यहाँ पर जो आपका सही आंसर है वह है आपका थर्ड वाला, कि यहाँ पर पानी के वाष्पीकरण की दर को बढ़ाने के लिए। एक ये भी अच्छा क्वेश्चन है, आईएमपी क्वेश्चन है दोस्तों, आ सकता है, संभावित है। अगला जो क्वेश्चन है दोस्तों आप देख सकते हैं, भंडार के दौरान किसके द्वारा अनाज के नष्ट होने को नियंत्रित नहीं किया जा सकता है? तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे नियंत्रित जो है आपका सही आंसर बीज का जो चुनाव है वह भंडार के दौरान यहाँ पर अनाज के नष्ट होने को नियंत्रित नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पर आप देख सकते हैं, निम्न में से 30 डिग्री सेल्सियस पर पिघलता है लोहा, तांबा, थालियम या फिर गैलियम। तो दोस्तों यहाँ पर जो है 30 डिग्री सेल्सियस पर पिघलता है वह है आपका डी आंसर सही, गैलियम।
अगला जो क्वेश्चन है दोस्तों, दानों को बीज के रूप में प्रयोग करने हेतु उनके संचय के किस संचय में किस तरीके को अपनाया जाता है? तो यहाँ पर सूर्य के प्रकाश में सुखाना, कीटनाशक का छिड़काव, पानी में उबालना या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जल्दी से दोस्तों आप कमेंट करके बताइए कि यहाँ पर जो क्वेश्चन है एक बार मैं और पर फिर से आपको बता देता हूँ। दानों को बीजों के रूप में प्रयोग करने हेतु उनके संचयन के किस तरीके को अपनाया जाता है? तो यहाँ पर जो आपका सही आंसर है पानी में उबालना, ये आपका जो है थर्ड वाला सही आंसर है। अगला जो क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सी धातु तार के रूप में उपलब्ध होती है? कॉपर, लेड, कैल्शियम या फिर मैग्नीशियम। तो यहाँ पर जो आपका सही आंसर है वह है कॉपर। कॉपर जो है धातु तार के रूप में जो है वो उपलब्ध होती है। अगला जो क्वेश्चन है दोस्तों, खोपड़ी में पाए जाने वाली हड्डी या हड्डियां किस संधि से जुड़ी होती हैं? हिज संधि से, अचल संधि से, इनमें से कोई नहीं, कद कदूक खल्लिका संधि से। ये तीन ऑप्शन आपके पास दिए हुए हैं, आप इनमें से जल्दी कमेंट करके बताइए। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल पर अगर आप पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। तो यहाँ पर जो आपका सही आंसर है, खोपड़ी में पाई जाने वाली जो हड्डी की संधि है वह आपकी अचल संधि है। कौन सी संधि है दोस्तों? अचल संधि आपकी थर्ड वाला ऑप्शन जो है वह सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, कौन से दो रंगों को मिश्रित करने से आपको हरा रंग जो है वह मिलता है, हरा रंग तैयार होता है? नारंगी बैगनी, नारंगी काला और लाल काला या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जल्दी बताइए। तो यहाँ पर जो आपको दो रंग को अगर आप मिश्रित करते हैं तो आपको हरा रंग मिलेगा आपका नारंगी और बैगनी का मिश्रण करने से। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर लें, दोस्तों को शेयर जरूर करें ताकि न्यू अपडेट आप सभी को हमारे चैनल के माध्यम से और ऐसे क्वेश्चन पाने के लिए सब्सक्राइब जरूर करें।